नमस्कार ये एक सोशल सवे सनावस्मेंट है जो जन हिल्थ में जारी है सरकार आप कुछ बाते बताना बहुत ज़रूरी समझती है और मुझे लगता है कि ये मेरी समिधारी है देखो बेसिक्री आजकल की ग्रॉल्फर नमक तबाए की खानी है इश में कैसे प्यार से लवडे लगते हैं बस इतनी सी बात अपको बतानी है पोसकता आपको मेरी बात अच्छी ना लगे आम ज़स्वांग मलांत पैसे विवकान की बविवन हैबी सबंगी वाँ फॉक लॉंडे प्यार में क्या दिया चूती आपने निकरते तुम इसके बारे में सोचोगे और इनमें से तुमने कित्ते किये यह सोच के खुद को कोसोगे कहते श्काग का दरिया लेकिन लवडू तो तहरना का आता है जहां दी जाता गांडू वाँ पर तुकाय को कुछ आ रहा है आजकल की रिलेशन्स कितने जाटू और दो पॉडिक है हमारे अंदर के सारे खाव उस मां की लवडिक है उर्ता हुआ तीर हमको अपनी गाण मी लेने का बहुत चौक है तुकि पहले दिन से अपको पता रहता है बाबा की पिच्चर अपनी फ्लॉब है तुमारे जैसे चूती आशी के हुमा चुकी हासार यह सारी मतलब की मशीने इनको किसी से नहीं हो सकता प्यार कितनी भी मरालों इनको हमेशा कम पड़ जाता है हर दो मिनिट के बाद तो इनको अपना एक्स बॉइफ्रेंड याद आता है लेकिन हालत यह कि जानकर भी हम कुछ नहीं कर पाती सामने लिखर दाइगान फटने वारी है लेकिन क्यों उसको पन नहीं पाती पता नहीं यह चोटा सा पनना इनको क्यों नहीं समझ आता है कि इनका सो कॉल जो बेस फ्रेंड है इनके साथ में बैस सोना चाहता है रॉंडो सित्ती देर तक गले लगती है कि नजाने तब के पिछड़े और गान जोली में हम यह सोचते हैं कि हम यह शायद पिछड़े है इनकी सखी सहली हमें ब्रॉट माइंटर ओने की राय देती है खुश के रिष्टों के लवडे लगे है हमारे भी लगा देती है हमारे इंसेक्योर्टी का बहुत बढ़ा हात इनके कपड़ों को भी जाता है जिसेने कलिवज और एसक्रैक एक डम साफ नजर आता है लुवेस पैनना भी विचारियों की बहुत बड़ी मजबूरी है क्योंकि इनकी गान का तितली का टाइटू लोग को दिखना भी तो जरूरी है प्यार को समझने की इनकी आउकाद नहीं है हम माबाप से मिला दे इनमे ऐसी कोई बात नहीं है इश्क में हम इनको जबरन लैला बना देते हैं असलियत में लैला की जात नहीं है मैं चलता था जिस रास्ते तुझे पाने के वास्ते मेरी चाना मैंने क्या कुछ नहीं सहा जान के अंचाना था हमेशा मैं बेकाना था तुझे खोने के डर से कुछ ना कहा तुझे रहती है और कुछ बोलो तो इनका बोस्वड़ा उदास हो जाता है तुमारे अपसें से पता नहीं लॉंडिया क्या क्या करती है इनका कोई मान धरम कोई मॉरल वैल्यूस थोड़ी जिस्ते ही डरती है कोई बड़ी बात नहीं है जो भाई बोलकर इनको एक साल से गिफ्ट ले रहा है तुमारे जाने के बाद में भोसवड़ी वाला वो ही इनकी ले रहा है एक दिन गिटार उठा कर बोलती है इनकी दिन गिफ्टे बाद माई एक्स इक बार तुमूसे उसके नाम ही लिकल गया वें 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 वेंग सेक्स गान फटी में दो सेकंड में मेरा केले से किशमिश हो गया मैं छोटू कोटू हूंता रहा व विचारा जाडियू में कही खो गया बाप के बाद में स्कूटर नहीं लड़का BMW वाला होना कडको के इस साथ में होता हैं का सारा रंडी रोना पैसे वाले लॉंडे के साथ में एक दम गांट फटी में ही रहती है फिर उनकी माबेन क्या उनके जूते चपट भी है सेती है बच्पन में जो पापा ने समझाय था आप समझ आयो बात कि पढ़ाई नहीं करेगा आप तो अच्छे लड़की गांज मिलेगी मतलब पढ़ाई equals नौकरी equals पैसा होग पाक मतलब पापों को भी पता था यसालिया पैसो सी आती है Now the question is कि पैसा हो करें इनके जाल में क्यों पस आते हैं तुक्ते बन के क्यो इंके सामने प्यार के ले हाथ पलाते हैं क्योंकि हम चूती है and we always need an emotional support और उसी बात का तो फाइदा उढ़ाती है Motherfucking horse बट सारिया दा लास पाउंट, how many people they slept with They say so proudly कि ना जाने माबाब की कितनी सेवा की है 15-20 मिनिट तक तो हमको पहचानती तक नहीं है उसके बाद इनको याद आता है लेकिन इस ते सारे लोगों को याद रखना humanly possible भी तो नहीं है बड़ी बाद था है कि इनको याद है कि हम इनके साथ है और हो सकता है क्योंकि ये इनकी temporary हालात है नहीं तो कितने सारे लोगों को तो ये कपड़े पहनते ही पूल गई है आ कितना cute face पनाकर मेरी lyrics सुन रही है जैसे इनको idea ही नहीं है कि समय किसके बारे में बोल रहा हूँ आक्शिली है हस इसलिए रही है क्योंकि इनके गान फटी हुई है क्योंकि एक convention करके मैं इनके सारे रास कुल रहा हूँ मैं चलता था जिस रासते तुझे पाने के वासते मेरी जाना मैंने क्या कुछ नहीं सहा जानके अंजाना था हमेशा मैं बेकाना था तुझ खोने के डर से, तुछ ना कहा दूसरे डूस के एक्सेम्पल लेकर हमेशा हमारी गान जलाती है You know my friend Sani, oh my god, इसमें संजेत बद लिखता है अगर इके चूट ऐसी शकल से हमें प्यार नुआ होता ना तो हम बताते कि ये सुनकर हमको कैसा लगता है एक महीने में आपका संस ओफ इमर इनके सामने फेड हो जाता है तें दे टॉक बिजनेस, घर पे जा बोलू, तो कितना कमाता है फिर धीरे धीरे इनके बहवियर में चेजस आने लगता है और एक चम से लिख में बोई एनाराय आया आता है यो मा, वसाब लेकिन कभी मूँखोल कर यह नहीं बोलेगी कि वह आपको छोड़ने वाली है दे प्ले माइन गेम से लेट यू दू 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 उसके बाद हुआर यू अर बैंचौ और रे तू हमको लगता सिर्फ हमारे साथ हो है लेकिन बाई सब की स्टोरी है दिगल भी नहीं सत्ते ओगल भी नहीं सत्ते अजीब सी है मजबूरी है इसलिए आप लो मेरी लिरिक्स इतना जाधा कर रहे हो रिलेक मैं भी फ्रस्टेर्ट ओकरी कर रहा हूं यार यह कहानी नरेट हमारी गान मारते मारते भले कभी नी थकती है लेकिन लेंट उप्वास और रोजे एक्तम याद से यह रखती है ना इवन गॉद नोस देट यू गाइज आ सो फॉकिन फेक हस्ते होंगे वो उपर तुमारी जूती भगती देख भगवान करें जो मैंने सहा उसका इटलीस आदा तु भी भोगे और तु भी जाने कैसा लगता है अपना सब कुछ खोके तेरी आखों के सामने तेरा गॉइफ्रेंड किसी और को किस करे और सारी रात तु रो रो उकर बस मुझ को मिस करे इख मर ला वास टू तो तू देखना तेरे साथ में सब कुछ होगा उपर्वाला मुझे भी तो देगा तुछ पर हसने का इत मॉगा अब स्वाब होने वाले हैं हम दोनों के हालात तुझा ये सब बोलके बैट जौद मुझे कुझ वुरा लग रहा है क्यों मुझे हर जगा भी तरही मनूस चाहरा दिख रहा है मुझे बर्बाद करके भी क्यों तो मेरे दिमाग से नी चाहती है क्यों मुझे सुबेश शाम बस देरी आदाती है क्यों राते मेरी बाते तेरी सारी मुलाकाते तेरी जाने कैसे तुझको मैं बताऊं कैसे भुला हूँ तुझे दिल से मिटाऊं तुझे कैसे दिल की आग बुछाऊं तुझे अग्या आपाओ कि ऊच्चा टॉप्टान में जुझे अग्याँ प्रवट कि यूर आँ तुझे एंग्याँ मैं आपको तुझे ख्राइब हूँ झाल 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 झाल